YSR Congress के मुखिया Jagan mohan Reddy पर विशाखापट्टनम हवाई अड्डे पर चाकू से हमला हुआ था। इस घटना के बाद आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने भाजपा के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार को और तेलंगाना राष्ट्रीय समिति को सरकार के खिलाफ षड्यंत्र रचने का आरोप लगाया है। नायडू का कहना है कि वह राज्य को अस्थिर करना चाहते हैं। YSR Congress के नेता पर एक युवक ने विशाखापट्टनम एयरपोर्ट के लाउंज में एक छोटे चाकू से हमला कर दिया था। गुरुवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नायडू ने कहा, तेलंगाना सरकार और केंद्र सरकार द्वारा इस तरह का ड्रामा किया जा रहा है। वह राज्य को अस्थिर करना चाहते हैं क्योंकि हम आंध्र प्रदेश पुनर्गठन अधिनियम 2014 को लागू करके न्याय की मांग कर रहे हैं। हम इस तरह के षड्यंत्र को बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमले के आरोपी ने इस बात को स्वीकार किया है कि उसने ऐसा केवल YSR के लिए सांत्वना पाने के लिए किया, क्योंकि वह Jagan mohan Reddy को मुख्यमंत्री के तौर पर देखना चाहता है। उन्होंने कहा, आरोपी ने एक पत्र लिखा है कि वह YSR का फैन है। इस मामले में जांच के बाद बहुत सारी जानकारियां बाहर आएंगी। केंद्र सरकार पर हमला करते हुए चंद्रबाबू नायडू ने कहा कि यह हमला VIP lounge में दिन में हुआ है और यह राज्य सरकार के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। उन्होंने कहा, हवाई अड्डा भारत सरकार के नियंत्रण में है। यदि बाहर कुछ होता तो राज्य सरकार उसके लिए जिम्मेदार होती, लेकिन यह अंदर हुआ, इसीलिए यह किसी की जिम्मेदारी नहीं है। उन्होंने कहा कि YSR Congress के नेता घटना के बाद हैदराबाद के लिए रवाना हो गए थे।
सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।